उधमपुर में दिन भर छाए रहे बादल, शाम को तापमान गिरा। उधमपुर में तीन दिन तक मौसम साफ रहने के बाद बुधवार को मौसम के मिजाज में भारी बदलाव आया। दिन भर आसमान में बादल छाए रहे, इससे ठंड के आसार में बढ़ोतरी महसूस की गई। सुबह की शुरुआती हल्की धुंध के साथ हुई और इसके चलते सूर्यदेव के निकलने के बावजूद भी लोगों को ठंड से राहत नहीं मिली। दिन के बढ़ने के साथ ही करीब 10 बजे के आसपास हल्के बादलों के छाने का सिलसिला शुरू हो गया। दोपहर होने तक आसमान पूरी तरह से बादलों से ढक गया। इससे क्षेत्र में पिछले कुछ दिनों के मुकाबले अधिक ठंड का असर महसूस किया गया। दिन भर आसमान बादलों से ढके रहने के कारण बढ़े ठंड के असर ने लोगों को दिन के समय में भी ऊनी कपड़े, शॉल और जैकेट आदि पहनने को मजबूर कर दिया। इस दौरान दिन में कई बार बारिश की संभावनाएं बनने के बावजूद बारिश नहीं हो पाने के चलते लोगों को मौसम में बदलाव के कारण अधिक समस्या का सामना नहीं करना पड़ा। गौरतलब है कि 15 नवंबर से पहले मौसम के कारण उच्च पहाड़ी क्षेत्रों में हुई बर्फबारी और मैदानी इलाकों में लगातार तीन दिन तक हुई हल्की बारिश के बाद उधमपुर नगर में ठंड और शीतलहर का असर बढ़ गया है। वहीं आज आज भी सुबह से मौसम ठंडा बना हुआ है और रात को पारा और गिरने के भी।